दोस्तों अगर आपनी बॉर्डर फिल्म देखी होगी तो आपको फिल्म का यादगार गाना एजाते हुए लम हो तो याद ही होगा जिसमें सुनिल शेटी अपनी शादी वाले दिन ही अपनी पत्नी को फर्ज के चलते अलविदा कहते हुए नजर आते हैं जहां 1997 में आई इस फिल्म ने जितनी गहरी चाप छोड़ी थी उतनी ही गहरी जिस गाने में नजर आने वाली आदाकारा शरबानी मुखर जी भी दर्शकों के बीच काफी जादा पॉपलर हो गई थी लेकिन दोस्तों अभिनेत्री शरबानी मुखर जी के बारे में तो आप सब जानते होंगे पर क्या आप इनकी रियल लाइफ फैमिली के बारे में जानते हैं कि इनकी फैमिली में कौन-कौन हैं क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अभिनेतरी शर्बानी मुखरजी की फैमिली से जुड़े इन ही सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं अगर आप भी इन सभी सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंतक बने रहिए साथ ही इनके लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें बॉर्डर फिल्म में नजरानी वाली शर्वानी मुखरजी का जन्म कोलकाता के एक बंगाली परिवार में हुआ था इनके परिवार में इनहें मिला कर कुल चार सदस्य है जिनमें ये इनके माता पिता और इनके भाई शामिल है इनमें सबसे पहले बात करें इनके पिता के बारे में तो आपको बता दे इनके पिता का नाम रोनो मुखर जी है जो की प्रोफेशन से डारेक्टर हैं पर इसके बावजुद उनकी कोई भी तस्विर देखने को नहीं मिलती पिता के बाद बात करें इनकी माता जी के बारे में तो आपको बता दे कि इनकी मम्मी भी अपने पती की ही तरह लाइम लाइट में रहने की शौकिन नहीं है और इसलिए उनके भी कोई तस्विर देखने को नहीं मिलती पर बता दे हर मा बेटी की तरहाएं इन दोनों मा बेटी में भी बेशुमार प्यार है माता पिता के बाद अब बात करें इनके भाई के बारे में तो बता दे इनके एक छोटे भाई है जिनका नाम समराट मुखर जी है आपको बता दे भाई समराट प्रोफेशन से एक बंगाली फिल्म के मशूर अभिनेता है जो कि वर्तमान में शादी शुदा तो नहीं है पर वो टीवी इंडस्टी की जानी मानी अभिनेतरी शुमोना चकरवर्ती को डेट कर रहे हैं जिसके वज़े से सुमोना चकरवर्ती सर के लिए बता दे कि शरवानी मुखर्जी बॉलिवुड की मशूर मुखर्जी फैमली से तालुकात रगती हैं जिनके पिता मशूर डायरेक्टर और प्रड्यूसर शुमो मुखर्जी और जॉय मुखर्जी के भाई लगते हैं और इसी वज़े से अभिनेतरी रानी मुखर् हजी भी इनके कजिन ब्रदर है जिनके साथ इनका बेहत खुबसूरत रिष्टा देखने को मिलता है वहीं बता दे यूँ तो इन्होंने अब तक शादी करके घर नहीं बसाया है पर ये बॉलिवुड के मशूर प्रड्यूसर अंजुम रिजवी को डेट कर चुकी है मगर क इसी वज़े से 52 साल की उम्र में भी ये कुमारी बैठी हुई है तो दोस्तों अभी नेत्री शरबानी मुखर जी की रियल लाइफ फैमली के बारे में जानकर आप क्या कहना चाहोगे आप हमें अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स वे कॉमेंट करके ज़रू बताएं और साथ ही बॉलिवुट इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मज़िदार खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले